एक प्रावलम मैंने आपको और दी थी, प्लेन के उपर, एक concurrent forces लगे हुए हैं, प्लेन के उपर, कई forces लगे हुए हैं, उनका हमें सम निकालना है, और उसकी direction निकालना है, कि उन सारे forces की जगे हैं, अगर हम कोई कैसा force लगा दे हैं, जिसका effect भई हो, जो सारे forces का हैं, तो हम कैसे निकालते हैं, तो इस question था calculate the resultant of all the forces and its direction, इस point पे, एक force लगा हुए 10 newton का, एक लगा हुए 50 newton का, एक लगा हुए 20 newton का, एक लगा हुए 20 newton का, different different angles लगे हुए हैं, तो हम मानके जलते हैं, 10 newton का force F1 लगा हुए, जो कि X axis के along लगा हुआ है, यह X axis है हमारी, यह X axis है, पचास newton इसको F2 कह सकते हैं हम लोग, यह 30 degree पर लगा हुए है, X axis 30 degree पर लगा हुए, F2, तीसरा force 20 newton का लगा हुए, F3, जो कि Y axis से 50 degree पर लगा हुए, चौथा एंगिल F4 अभी श्यूटन का जो कि माइनस X-axis से 30 डिजी पर लगा हुआ है यह क्या है माइनस X यह क्या है प्लस X इधा क्या है प्लस Y यह क्या है माइनस Y यह क्या है तो हमें इस सबका सम निकालना है तो देखिए बहुत आसान होता है मैंने आप से कहा था कि किसी भी फोर्स को हम X और Y में ब्रेक कर लेते हैं जैसे F1 लगा हुआ X-axis के अलोंग अगर यह F1 X-axis के अलोंग लगा हुआ है तो इसका Y कोई भी कंपोनेंट नहीं होगा यानिकर F1 is equal to 10 Newton है तो F1 X भी 10 Newton ही होगा यह किदा होगा प्लस डारेक्शन होगा F1 Y इसका क्या होगा जिरो होगा इसी तरह से अगर हम यह कहें कि वही F1 Y की बात हम लोग करते हैं F2 की फोर्स की बात करें F2 को भी इस तरह से हम लोग तो तो अगर F2 की बात करें यह लगा हुआ 50 Newton जो 50 Newton का हमारा फोर्स लगा हुआ है यह किदर लगा हुआ X axis 30 degree बना रहा है F2 की value कित्ती 50 Newton इसका X component कित्ता होगा F2 cost 30 degree जिस axis से angle बनाता है उसके along हमेशा cost लेते हैं F50 cost 30 degree अब प्लस इस direction में है यानि प्लस आ रहा है इसका वर्टिकल कंपोनेंट आ गया F2 side 30 degree यह भी positive है तो हमें positive लिख लिए है तीसरा फोर्स लगा हुआ F3 की तरह लगा यह यह बना रहा है 35 degree y-axis से तो 35 degree y-axis से बना रहा है इसको भी हम लोग ब्रेक करते हैं कैसे break करेंगे देखिए F3 उपर गी direction में यह F3 लगा हुआ है F3 वो break करेंगे तो एक इसका X-axis ज़र जाएगी ऐसे कर गया अब यह minus direction में है F3 sin 45 degree 20 sin 45 degree minus अब जैसा मैंने बताया था कि किसी भी force को जिस एक्सिस के along हम लेते हैं और जिस एक्सिस के along एंगिल बना होता है उसमें हम इसमें कॉस लेते हैं तो यहां पर Y direction में आप कॉस लेंगे तो क्या होगा F3 Y is equal to यह हो जाएगा हमारे पास F3 Y is equal to F3 cos 45 degree 20 cos 45 degree यह plus में आएगा इस तरह से F3 X यह sign में आएगा क्यों क्योंकि यह इस axis के along नहीं बना रहा है इस axis के along मिल दिया है तो आगे F3 X यानि हो गया है यह 20 sin 45 की माइनस का जाएगा इसी तरह से F4 की अगर हम बात करें देखिए F4 की अगर बात करें देखिए F4 हमारा कहां लगा हुआ है देखिए F4 हमारा इधर लगा हुआ है इस डायरेक्शन ही है F4 यह लगा हुआ है और यह X axis से बना रहा 30 डिगरी तो X axis के along इसका component क्या होगा F4 X is equal to F4 cos 30 डिगरी जिस एंगिल के along x से लेते हैं हमेशा x cos लेते हैं तो 20 cos 30 डिगरी यह माइनस का गया है इसका दूसर component क्या होगा वर्टिका लिए ऐसे परके F4 sin 30 डिगरी 20 sin 30 डिगरी माइनस का गया है इस तरह से हमने सारे component क्यों डिगरी अब उसको जोड़ लें अब X के axis के along resultant F1 F2 F3 F4 सब की हमने value put कर दी तो इसका आएगा 21.83 डिटन इसी तरह से इसी तरह से हम लोग Y axis के along अगर हम लोग Y axis के along जो है देखें Y axis के along देखें तो सब इस तरह से हम Y R लेके हैं F1 Y F2 Y F3 F4 सब को हमने जोड़ लिया है जो माइनस आया माइनस यो प्लस आया प्लस तो हमारे यह आगा 29.14 और इसका बहुत है FxR आ गया हमारे पास 21.83 F1 Y आगे 29.84 दोनों ही positive आगे तो FxR हमारा इदर हो गया कितना है 21.83 Fyr के दर हो गया 29.14 इन दोनों का resultant के आगे हमारे पास यह आ गया 36.41 यह resultant आ गया कैसे निकालेंगे F1 FxR आ गया इसका प्लस FyR आ गया इसका प्लस पाइथा गुरूस थे रहने को थी वह हमने इसको निकाल के निकाला तो आता है approximate हमारे जो आएगा इसका यह आएगा हमारे पास 36.41 जो 36.4 बढ़ा है अब हमें निकाला रियर टेंट एकस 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 एकड़ी बना रहा है तो उसको निकालने के लिए हमने क्या कि यह थीटा बाली है तो टेंट थीटा ही इसका इसका मतलब इस सारे फोर्स यहाँ पर लगे थे पर लगे थे इन सारे फोर्स से पर रिप्लेस कर देर और एक एक फोर्स लगा दे तो इस सारे forces को हम replace कर सकते हैं कि एक force तो इस तरह से हम इस problem उसे हम कर सकते हैं तो इस problem आपको समझ में आ रहा हुगी फिर भी अगर आपको दिक्कत आई तो इस problem उसे आप share कर सकते हैं